हेलो यार, तो कैसे हो आप? स्वागत है आपका एक और न्यू गेम प्ले के वीडियो में। तो गाइस आज अपन फिर से खेलेंगे Minecraft. तो गाइस यार Minecraft के लास्ट एपिसोड में आपने देखा हो कि यार अपन ने अपने वर्ल्ड में एक बहुत ही बढ़िया वाला कैसल बनाया था, जो कि यार दिखने में सच में बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और सच में यार ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। लेकिन यार अपने खाने पीने का यहाँ पर कोई भी इंतज़ाम नहीं है, मतलब कि यार अपन को यहाँ पर फार्मिंग तो करनी ही पड़ेगी, लेकिन कुछ एनिमल्स को भी इकट्ठा करना पड़ेगा। तो यार आज अपन एक काम करेंगे, कुछ एनिमल्स को यहाँ पर इकट्ठा करेंगे, जिसमें कि यार goat, pig, sheeps and chickens हो गए। लेकिन यार उनको इकट्ठा करने के लिए अपन को यहाँ पर बनानी पड़ेगी कुछ फेंसेस। तो आज अपन यही काम करेंगे, सारे एनिमल्स को यहाँ पर कलेक्ट करेंगे। और ये देखो यहाँ पर बहुत ही बड़ा वाला खड्डा है, इसको भी अपन को रिपेयर करना पड़ेगा। बाद में अपन इसको कर देंगे यहाँ पर रिपेयर, और कुछ इसी जगह पर अपन फेंसेस बनाएंगे। लेकिन ये क्या है, ये लामा यहाँ पर फंस कैसे गया? रुक जाओ यार, सबसे पहले मैं एक काम करता हूँ, ये लामा को यहाँ से निकाल लेता हूँ, ताकि यार ये मतलब तड़पे ना और आराम से ये अपनी अपना टहलना वहलना कर सके। तो सबसे पहले मैं इसको, ये डर्ट को यहाँ से हटाता हूँ। ओके फाइन, तो बढ़िया है। चलो यार ये लामा को अपन ने यहाँ से फ्री कर दिया। और भाई रात भी यहाँ पर होने वाली, तो अपन को अपने कैसल के अंदर जाना पड़ेगा और फटाफट से अपन सो जाते हैं और कल सुबह उठ के अपन अपने काम पे फटाफट से लग जाएंगे। और भाई अभी रात हो रही तो अपन को रात को तो कुछ काम कर ही नहीं सकते, तो अपन को सुबह उठने के करना पड़ेगा ये वाला काम। तो फटाफट से अपन चलते सोने। ऑल राइट गाइस, यार गुड मॉर्निंग हो चुकी है और भाई आज से अपना काम बिल्कुल शुरू होने वाला है बिना कुछ दखल अंदाजी के। तो अपन सबसे मैं सबसे पहले काम कर, भाई ये क्या हो गया यार, मैं जल गया। रुक जाओ, मुझे सबसे पहले जाना पड़ेगा ये नदी के अंदर और मुझे यहाँ से छलांग लगानी पड़ेगी। भाई बच गया। वैसे मैं मरता तो नहीं, इतना तो मुझे पता है, लेकिन यार थोड़ी सी डैमेज तो मुझे मिल ही रहा था। तो अपन एक काम करते हैं, सबसे पहले मैं कुछ बिल्ड कर लेता हूँ। क्राफ्टिंग टेबल में से कुछ वुड्स ले लेता हूँ ताकि मैं इसके ओक वुडन प्लैंक्स बना पाऊँ। वैसे मेरे पास पहले से वुड्स रखी है, तो अपन एक काम करते हैं, क्राफ्टिंग टेबल में से आ, कुछ ओक वुड प्लैंक्स बना लेते हैं। चलो यार इतने काफ़ी हो गए। और मेरे पास पहले से ओक फैंसेस तो रखी हुई है, लेकिन यार मुझे गेट्स भी चाहिए रहेंगे, तो गेट में तीन बिल्ड कर लेता हूँ अभी फ़िलहाल के लिए, और बाकी के बाद में मैं कर लूँगा। चलो यार इतने काफ़ी हो गए, तो अपना काम अभी लगभग यहाँ पर हो चुका है। तो अपन अपने काम पे चलते फटाफट से फैंसेस को लगाने के लिए, और फटाफट से अपन सारे एनिमल्स को यहाँ पर इकट्ठा भी करते हैं। और भाई ये गधा यहाँ पर शीप के साथ क्या करता है, एक काम करता हूँ, सबसे पहले मैं टॉर्चेस को यहाँ से हटा देता हूँ। और ये गधा, भाई गधा, और यहाँ से अभी बहुत ही ख़तरनाक ख़तरनाक आवाज़ें आ रही है। और अपन ये शीप को भी ले जाएंगे, और ये गधा है ना, इसको भी अपन अपने कैसल की रखवाली के लिए अपन पक्का इसको रखने वाले हैं। अपन यहाँ पर बहुत सारे हॉर्सेस भी है, उनको भी यार अपन को लाना पड़ेगा। तो यार वो बात की बात है, लेकिन यार अभी फ़िलहाल के लिए तो अपन को यहाँ पर फेंसेस कुछ लगाने पड़ेगी इस तरह से। थ्री यहाँ पर एक और लगा देता हूँ। फोर फाइव सिक्स सेवन, बीच में एक छुट गया, रुक जाओ, बीच में जाना पड़ेगा मुझे। एट नाइन, रुक जाओ रुक जाओ, पहले मैं एक काम करता हूँ, यहाँ से मैं लगाना स्टार्ट करता हूँ। वन टू थ्री फोर, भाई साहब यार फिर से गलत लग गया, रुक जाओ, थोड़ा सा दिक्कत हो रही है लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है, अभी अपन आराम से कर लेंगे इसको। Five six seven eight nine, I think nine हुआ है अभी। तो चलते यार अपन यहाँ पर मैं गिन लेता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इसको मैं कलेक्ट कर लेता हूँ और कुछ यहाँ पर और ला लेता हूँ, एक और ला लेता हूँ। चलो यार इतने काफ़ी हो गए। तो वन टू, भाई यार Hardik तू क्या कर रहा है, मतलब थोड़ा सा भी तू सही से नहीं लगा सकता। चलो यार कोई दिक्कत की बात नहीं है, अपन यहाँ से लगा देते तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह काफ़ी हो गए क्योंकि यार बीच में अपन एक गेट भी लगा देंगे। तीन चार पाँच छः सात, मैं मुझे पीछे जाना पड़ेगा, रुक जाओ मैं पीछे चल जाता हूँ सबसे पहले। हाँ चलो अब ठीक है, और यहाँ से और लगा लेता हूँ। चलो बढ़िया है, इसको मैं तोड़ देता हूँ यहाँ से, ये थोड़ा एक्स्ट्रा लग रहा है मुझे। चलो फाइन। तो यार अपना एक फेंस तो बन चुका है, इसमें मैं रखने वाला हूँ शीप्स को। और यहाँ पर मेरे गेट कहाँ पर है? चलो गेट तो यहाँ पर ही है, तो मैं एक काम करता हूँ, सामने से मैं देखता हूँ कि इसका सेंटर कहाँ पर है। लेकिन सबसे पहले मुझे यहाँ से जाना पड़ेगा क्योंकि मेरे पास फेंसेस कम हो गए। चलो बढ़िया है, अब मैं एक काम करता हूँ, जल्दी से फेंसेस बना लेता हूँ, ओक फेंसेस। बट मेरे पास कुछ हथियार भी नहीं है, मतलब मुझे कबल स्टोन लेकर आना पड़ेगा चेस्ट में से। चलो इतने काफ़ी हो गए कबल स्टोन। ओके तो अब अपन चलते हैं यहाँ पर एंड यहाँ पर कुछ अपने हथियार को बिल्ड करते हैं। मेरे पास स्टिक्स नहीं थी यार, चलो अब ठीक है। अब मैं कुछ ये स्टोन पिकेक्स को बिल्ड कर लेता हूँ। यहाँ पर एक्स भी मैंने बिल्ड कर ली। ओके अब ये काफ़ी हो गए। तो मुझे अभी एक और काम करना था, मुझे कुछ फेंसेस बनाने थे जिसके लिए मुझे चाहिए रहेगा ओक वुडन प्लैंक्स। चलो यार इतने काफ़ी हो गए। एंड अब मुझे कुछ बनानी पड़ेगी स्टिक्स। ओके तो इतनी स्टिक्स काफ़ी होगी। एंड अब फाइनली अपन बना सकते हैं ओक फेंसेस। कुछ और लगेगी यार मुझे, इतने में काम ही होगा। चलो यार अब मुझे लग रहा है अब इतने तो काफ़ी हो गए, तो और अपन को लगेगा ना बाद में तो अपन बाद में बनाने के लिए आ जाएंगे। फ़िलहाल अपन इतने लेकर चलते और देखते हैं इतने में अपना बन पाता है या नहीं। अपन को टोटल चार फेंसेस बनाने शीप्स, काउज और चिकन्स एंड पिग्स के लिए चार फेंसेस अपन को टोटल आज अपना टारगेट है। लेकिन सबसे पहले मैं इसको यहाँ पर सही कर देता हूँ। ओके फाइनली गाइस मैंने चारों फेंसेस बना लिए यहाँ पर। सबसे पहले तो यहाँ पर आ, मैंने शिप्स का फेंसेस बनाया और आप देख रहे होगे कि यार यहाँ पर मैंने एक ये वाइट कलर के मैट जैसा बिछा दिया है। अभी मैं आपको बताता हूँ कि यार ये मैंने क्यों बिछाया है यहाँ पर। तो ये देखो, ये गेट को अपन बंद चालू कर सकते हैं और अब जैसे अपन ने यहाँ पर अपना गेट को क्लोज़ कर दिया तो अब अपन यहाँ से अंदर नहीं जा सकते, ना ही अंदर के लोग बाहर आ सकते हैं। लेकिन यार अपन को तो अंदर जाना पड़ेगा, इसलिए मैंने यहाँ पर एक मैट बिछाई है ताकि यार अपन इस पे से जंप करके यहाँ से अंदर बहुत ही आराम से जा सके और अपने कोई भी एनिमल्स अंदर से बाहर ना आ सके। इसलिए यार मैंने यहाँ पर एक मैट बिछाई है। तो यार मैट मतलब कारपेट बिछाई है, तो ये ट्रिक आप भी आजमा सकते हो और भाई बहुत ही बढ़िया ट्रिक है, बिना अंदर मतलब गेट खोले जाए अपन अंदर जा सकते हैं। तो यार ये बहुत ही बढ़िया है। और फिलहाल मुझे यहाँ पर नीचे का जो एरिया है ना उसको भी क्लीन करना पड़ेगा। और सबसे पहले मैं इसको यहाँ पर अट्रैक्ट करता हूँ चिकन्स को, ताकि यार ये मेरे फैंसेस में आ जाए। चलो यार दो तो आ गई है, चलो इसको थोड़ा सा खिला भी देते यार। इसको भी मैंने खिला दिया और ये अब ब्रीडिंग करेगी मुझे लगता है। ओके एक छोटा सा चिकन अपने पास आ चुका है, बहुत ही क्यूट सा लग रहा है। तो भाई तू भग का रही है भाई, मैंने तुझे खाना खिलाया है। चलो अब बढ़िया है, ये मेरे पीछे पीछे आ रहे हैं। इन तीनों को बहुत ही छोटा सा प्यारा सा परिवार पीछे पीछे आ रहा है। और भाई तुम जल्दी से आ जाओ, अब है ना मैंने तुम्हें फीड भी करा दिया है, तो यार भाई अब तुम भग मत जाना। ओके मैंने इनको अंदर ले आया हूँ, मतलब मैं इनको अंदर ले आया हूँ। और चलो इनको थोड़ा सा खाना खिला देते हैं, खाना नहीं है मतलब इनको। चलो यार अपन यहाँ से बाहर निकलते हैं और भाई रात हो चुकी है और यहाँ पर मॉब्स भी स्पॉन होने वाले हैं, तो अपन को अब अंदर जाना पड़ेगा। मतलब यार मॉब्स के स्पॉन होने से पहले अपन को अंदर जाना पड़ेगा ताकि यार वो अपन को खाना चाहे। तो फटाफट से अपन अंदर चलते हैं और मिलते हैं सुबह। ऑल राइट गाइस, यार अपनी सुबह हो चुकी है। Good morning all of you. And सामने देखो मॉब्स चल के चूर चूर हो रहे हैं, मतलब राख हो रहे हैं। और सबसे पहले मैं शीप्स को अट्रैक्ट करता हूँ, बट वेट, लगता है शीप्स ऐसे अट्रैक्ट नहीं होगी, मुझे कुछ और चाहिए रहेगा इनके लिए। अच्छा भाई मुझे याद आया, मुझे इनको अट्रैक्ट करने के लिए चाहिए रहेगा कुछ वीट, बट मेरे पास अभी वीट नहीं है, तो इनको अभी मैं मारता हूँ।
ओके मैंने इनको मार दिया है ताकि यार मैं थोड़ा सा मीट खा सकूँ इनसे। और रुक जाओ, पहले इसको मारता हूँ मैं। तेरी ऐसी की तैसी, हाँ मेरे कैसल के सामने आएगी तू। चलो भाई, और ये horse मेरे मेरे फैंस के अंदर ये horse क्या कर रहा है भाई? तेरी जगह यहाँ पर नहीं है। रुक जाओ रुक जाओ, इसको मारता हूँ, इसको मारता हूँ। ये पेटेगा मेरे हाथ से। पहले तो मैं गेट ओपन करता हूँ। ओके मैंने गेट ओपन कर दिया। अब मैं horse को यहाँ से बाहर निकालता हूँ। चल भाई तू यहाँ से निकल, जल्दी से निकल, सीधे सीधे निकल ले पहले। अबे तू कहाँ जा रही है भाई? मैंने इसको गलती से मार दिया भाई, एक सिर्फ एक बार मारा और ये मर गया। रुक जाओ, मैं इस पर बैठ कैसे गया? अबे भाई तू निकल, तू बाहर निकल। ये जगह भाई ये सुन ही नहीं रहा था। मतलब यार ये जगह मैंने चिकन्स के लिए बनाई है और तू यहाँ पर आए जा रहा है, तो ऐसे थोड़ी होता है। सबसे पहले मैं इनको थोड़ा सा फीड करा देता हूँ और एक छोटा बच्चा खा नहीं रहा है। चलो ठीक है, चलो बढ़िया है। तो सामने मुझे एक और शीप दिख रही है, तो मैं इसको मारता हूँ। तो गाइस यार यहाँ पर अभी अपन शीप्स को अट्रैक्ट नहीं कर सकते, ना ही काऊ को। तो अपन को सबसे पहले विलेज अपन को जाना पड़ेगा। यहाँ पर पास में एक विलेज है, वहाँ से अपन को कुछ वीट लानी पड़ेगी ताकि यार अपन वीट से काऊ को, शीप को अट्रैक्ट कर सके। और तो और अपन को वो गाँव से आ, अपन को गाजर मतलब कि यार कैरेट भी लानी पड़ेगी ताकि यार अपन कैरेट से कुछ पिक्स को अट्रैक्ट कर पाए। फाइनली गाइस यार अपन गांव में आ चुके थे और यहाँ पर मैंने कुछ हे बेल ले लिए ताकि यार उससे मैं वीट को बना सकूँ। और यहाँ पर मैंने कुछ और, सबसे पहले मैं एक और ले लेता हूँ हे बेल। ओके फाइन, तो मैंने एक और हे बेल ले ली और यहाँ से मैंने कुछ कैरेट्स भी ले ली थी ताकि यार मैं कुछ पिक्स को अट्रैक्ट कर पाऊँ और उनको अपने फैंसीज में ला पाऊँ और उनकी मैं ब्रीडिंग करा पाऊँ। तो ओके इतने काफ़ी हो गए। फाइनली गाइस यार मैं अपने कैसल में पहुंच चुका हूँ एंड यहाँ पर मेरी जितनी भी हे बेल थी, तो सबसे पहले मैं जितनी भी चीज़ें कलेक्ट करके लाया हूँ गांव से, तो उनको मैं यहाँ पर रख देता हूँ और कुछ वीट को मैं यहाँ पर बना लेता हूँ। ओके फाइन, तो इतनी वीट काफ़ी होगी कुछ शीप्स को और कुछ काउस को अट्रैक्ट करने के लिए अपने फैंसेस में। तो अब मुझे गाय और शीप मतलब कि यार भेड़ दिख नहीं रही है, पता नहीं कहाँ पर रही है। ओके तो मुझे एक काऊ मिल चुकी है, इसको मैं ले आया हूँ। थोड़ा सा इसको फीड करा देते हैं। और सामने मुझे एक और शीप दिख चुकी है, एक और मतलब पहली शीप दिखी है और अपन को अब इसको ले जाना पड़ेगा इस वाले फैंस में, क्योंकि यार मैंने इसको शीप के लिए बनाया और मैं बाद में इस फैंस के आगे एक बोर्ड भी लगा दूंगा शीप का। ओके तो अभी मुझे दो और शीप्स दिख चुकी है, तो अभी इसको भी अपन ले जाते हैं अपने फेंसेस में। और यहाँ पर अभी अपन को एक पिग भी दिख चुका है। तो फाइनली गाइस यार अपने यहाँ पर बहुत सारी शीप्स, काउस और पिग्स एंड बहुत सारे चिकन्स हो चुके हैं। तो भाई बढ़िया है अपने लिए तो, मतलब मीट की चिंता अपन को बिल्कुल भी नहीं है अभी खाने पीने की तो। लेकिन यार इनको फीड कराने की चिंता बहुत ज़्यादा है, क्योंकि यार अभी अपने पास एक कोई सा भी farm नहीं है, ना ही वीट का ना ही कैरेट का। तो अभी अपन को कैरेट और वीट का farm भी बनाना पड़ेगा ताकि यार मतलब इनको फीड करा सके और इनकी ब्रीडिंग करा के और बहुत सारे एनिमल्स अपन बना पाए। तो ओके, यहाँ पर मुझे कुछ एग्स दिखे हैं, मतलब मिले हैं, और मुझे पता है कि अगर इनको यहाँ पर फोड़ेंगे तो इनमें से chicken निकलता है। तो यहाँ पर मैं इसको फोड़ता हूँ, लेकिन कुछ नहीं हुआ। मुझे मतलब मैंने ऐसा पहले भी करा था इस वर्ल्ड में, ताकि यार जब chicken निकला था, लेकिन यार अभी तो निकला ही नहीं। और सामने मैं एक लगा देता हूँ डर्ट को, मेरे पास रखी थी यार तो मैंने ऐसी ही लगा दी। तो फाइनली यार मैंने फेंसेस लगा दिए, एनिमल्स को कलेक्ट कर लिया और अगली वीडियो में अपन यहाँ पर मतलब farm बनाएंगे वीट के और कैरेट के। तो गाइज आज की वीडियो में इतने। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe ज़रूर करना। मिलते किसी अगली वीडियो में, गुड बाय।